Good evening everybody, welcome to my channel the invisible trader. Hope आज आप लोगों को बहुत मजा आया होगा trading में, <laughs> राइट। जो लोग रिव्यू uh, अगर हम करें, पहले timing की रिव्यू करें तो this time has been fantastic. मतलब एग्जैक्ट timing पे, खाली यहाँ पे तो रेंज बाउंड वाला जो था वो छोड़ दीजिए आप, बट जो मैंने ये यहाँ से यहाँ तक का तो timing मैंने दिया नहीं था, जितने भी timing मैंने दिए हैं एग्जैक्ट डॉट उसी timing से मार्केट ने रिएक्ट किया है। यहाँ से टेन थर्टी तक हमारी बाइंग थी, यहाँ तक बाइंग थी, मुझे जितना याद है वन ओ क्लॉक से हमारी बाइंग थी up to two forty five तक, टू फोर्टी फाइव से थ्री थर्टी तक मार्केट डाउन था, डाउन नीचे मार्केट आया भी बट बहुत हल्का आया, थोड़ा आया। और <clears throat> और मैंने क्लियरली आपको ये पैटर्न बोला था, फॉरगेट अबाउट कि मार्केट ओपन कहाँ हुआ है, मैं उधर आता हूँ। मार्केट इस तरह की एक पैटर्न बनाएगा, राइट, करेक्ट, इस तरह की एक पैटर्न मार्केट बनाएगा। और जब भी ये वाली पैटर्न बनती है, अगर ऊपर साइड ये पैटर्न बनती है तो ये बियर ट्रैप होगा, मार्केट में आपको पी लेना नहीं है, मोस्ट प्रोबेबली ये गैप अप ओपन करेगा, राइट। फ्राइडे को जिन्होंने पोजीशन यहाँ पे ऑन किया था, लोगों को अगर याद होगा तो मैंने बोला था डे एंड में अगर H D F C bank two point five percent के ऊपर क्लोज करता है around two point five to two point six, तो आपको सी होल्ड करना है, बहुत Nifty एंड bank nifty. यही अकेला गैप अप कराएगा। And look at the beauty of H D F C bank, of course this is news based, but look at the beauty, H D F C Bank and H D F C both are ten percent up, and that is why the magic happened in the market today because of H D F C Bank and H D F C merger. So, so ये जो फील है H D F C Bank and H D F C merger का, ये एक दिन में आपको नेगेट नहीं हो सकता। Okay, so that euphoria moment will continue, इसलिए हम फिर भी बाय ऑन डिप्स में रहेंगे। और सबको याद है जो मैंने वीकली वीडियो में भी बोला था, थर्सडे ही मैंने बोल दिया था नेक्स्ट वीक के लिए कोई भी सेलिंग पोजीशन ओपन नहीं करेगा because हम लोग बाय ऑन डिप्स में हैं। ये फ्राइडे में ही चालू हो गया था। मंडे भी also if you look at, आज तो मैंने दो ही trading लिए, मैं पहले अपना trading बता देता हूँ। तो मॉर्निंग में हमने, अगर आप लोगों को याद होगा, मैंने तो लेवल हटा दिया आज के, कल का लेवल बना दिया। एग्जैक्टली यहीं पे हमारी सेल लेवल था, जोन तो नहीं था, लेवल था, और निफ्टी में थोड़ा सा नीचे था, ऑफकोर्स ऊपर था, यहाँ पे seventeen thousand eight hundred twenty six मुझे याद है, ठीक है। तो यहाँ पे लेवल था, दोनों ही इंडेक्स सेल लेवल के ऊपर ओपन किए direct, and everybody knows whenever it opens above our sell level और zone, so very very confident trade of buying only. जब भी लेवल सपोर्ट करता है डे हाई कट पे आपको बाई लेना था। निफ्टी में तो बहुत ऊपर गया, बट bank nifty में हमने ये लेवल पे, मैंने खुद ये लेवल कट पे लिया था, ये कैंडल पे। और हम लोग आइडियली, मेरा जो खुद का positional positionally जो इंट्राडे की ट्रेड थे या वो यहाँ तक था, ये सेल मैंने नहीं लिया। So this was one trade. The second trade I took around here, ये वाले कैंडल पे, क्योंकि ये ASTRO timing के साथ हमारा मैच किया है। तो जब भी ये कैंडल बना, ये लेवल को क्रॉस किया, ये हमारा एक पावरफुल लेवल है। ये जो येलो लेवल मैंने ड्रॉ किया था ना वीकली वीडियो में, और आप अगर आप देखोगे यही येलो लेवल पे डिसीजन मेकिंग हुए आज। अगर बायर सेलर की साइकोलॉजी लोगे, see how much time the sellers and buyers taken decision at this level. Okay, now one two three, third time break, market consolidating up upside. Okay, तो यहाँ पे भी हमने बाई लिया था, मैंने खुद टू फोर्टी फाइव तक लिया था क्योंकि तब तक ही हमारी ASTRO की timing के हिसाब से बाई थी। तो यहाँ से यहाँ तक की एक बाइंग हमारी और यहाँ से यहाँ तक की एक बाइंग हमारी थी bank nifty में। दो ही trade only thirty eight thousand six hundred का ही सी लिया था मैंने, जहाँ पे ये क्लोजिंग किया, थोड़ा आउट ऑफ the money था, आ, आ, पैसे कम बने but it is good amount of money that we have made. Okay, confident money. जब मार्केट यहाँ पे गिर रहा था, लोगों ने मेरे को पूछा कि हमें कोई एडजस्टमेंट करनी है क्या डाउन साइड में। मैंने क्लियरली बोला दो बजे तक तो रुको, वैसे कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। ये स्विंग लो कट होता तो हम देखते। View was very clear buy on dips का। Astro timing has also worked really really wonderful. Okay, तो हमारा गेस यही है। And this is today Astro timing has worked almost ninety five percent, probably I would say ninety nine percent timings. तो व्यू यही है कि नेक्स्ट थ्री डेज भी मार्केट काम करेगा। एंड मैं पहले आपको timing दे देता हूं कल के लिए। अच्छा, ये आज का हमारा timing था फोर्थ अप्रैल का, आप मैच कर सकते हो, ये ऑलरेडी मैंने यूट्यूब में डाला है ग्रुप में, सॉरी कम्युनिटी टैब में, तो आप मैच कर सकते हो rather than me claiming it. And कल का timing ये है। ओके, कल का timing ये है, देखते हैं। See, the only thing that we can not guarantee, as I said, the gap ups and gap downs, the amount of momentum के इस टाइम के अंदर मार्केट पाँच सौ पॉइंट जाएगा या दो सौ पॉइंट जाएगा, we don't know that. Okay, but as I said Astro timing आपको एक रीजनेबल डायरेक्शन देगा। अगर आज किसी ने timing के हिसाब से ट्रेड किया होता तो बहुत अच्छे पैसे बनाते हैं बनाते ऑलमोस्ट निन्यानवे परसेंट के आसपास हमारी परफेक्ट timing थी आज। तो कल जो timing हम अपने को बता रहा है, timing nine fifteen to twelve thirty हमारी पॉजिटिव रहने की पॉसिबिलिटीज है, पंद्रह बीस मिनट इधर उधर हो सकता है, we don't know, ठीक है। और twelve thirty to one twenty down दिख रहा है one hour, and one forty five to three P M positive. And this is almost the pattern which is going to be followed on Tuesday, Wednesday, Thursday. So हमारा view still buy on dips है मंडे इतना बड़ा मूवमेंट होने के बाद। ओके, now मैंने आपको क्लियरली ना कोई स्ट्रैंगल ना कोई स्ट्रैडल कुछ भी मैंने रिकमेंड नहीं किया था this week. If you remember my weekly video very clearly, मैंने ना स्ट्रैंगल रिकमेंड किया ना स्ट्रैडल रिकमेंड किया। हाँ, एक चीज मैंने बोली थी कि थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास हम एक deep in the money bull put spread, okay, अब जिसने बुल पुट स्प्रेड लिया होगा उसने तो पैसा बनाया होगा हंड्रेड परसेंट, राइट। एक बुल पुट स्प्रेड हम लेंगे जो बेसिकली मेरे दूसरे अकाउंट में चलता है। तो हमने थर्टी नाइन थाउजेंड सी का एक सॉरी पी का एक बुल पुट स्प्रेड लिया है, that means thirty nine thousand का पी सोल्ड मॉर्निंग में ही हमने चालू किया था and not in Zerodha account of course. और हमने बेसिकली एक जो एट the money, मैंने आपको क्या बोला था, एट the money का पी आपको बाई करना है। So basically thirty seven thousand eight hundred का पी हमने बाई किया है और थर्टी नाइन थाउजेंड का पी हमने सेल किया। थाउजेंड पॉइंट की रेंज है, ठीक है, और ये रेंज में आपको बहुत पैसे मिलेंगे। ओके, थाउजेंड पॉइंट बहुत बड़ा होता है, ठीक है। अब जिसने ओपन किया, मैंने यही बोला था कि एट the money P आपको सेल करना है और thirty nine thousand dip in the money P आपको सेल करना है और एट the money आपको बाय करना है। ये एक पोजीशन है मेरा। अदरवाइज ट्रायंगल और स्ट्रैडल का कोई पोजीशन और कुछ नहीं है, ना ही nifty में ना ही bank nifty में। This is the only position that I have, okay, and I will continue it till at least Tuesday day day end, क्योंकि मेरा जो व्यू है, ये ग्लोबल मार्केट जिस तरह से बिहेव कर रहा है और जैसे ऊपर specially Nasdaq, the way it is opening up, मेरा व्यू है कि मार्केट ऊपर साइड ही रहना चाहिए कल। और जैसे मैं बोला, ये H D F C bank और H D F C का मर्जर का जो न्यूज है, लोगों में जो बेसिकली एक्साइटमेंट है, specially institutions D I and F I. आज अगर आप देखोगे first time the institutions has bought significant amount of uh, cash and all the money I'm almost sure has gone to this H D F C twins only. Okay, so that euphoria or excitement should continue. That means market जब भी गिरेगा, price action और psychology के हिसाब से जब भी गिरेगा, it will be bought at least Tuesday. Okay, Tuesday, Wednesday. The only problem is, हमने जो बोला था कि मार्केट में एक थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास एक अनटच लेवल है जो ऑलमोस्ट आज टच कर गया था, नहीं किया है, कल दे कल कर देगा मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है। तो हमारी जो कैपिंग लेवल, वैसे तो अपर साइड में मैंने कोई कैपिंग नहीं दी थी, अगर आप वीकली वीडियो याद रखे हो, अपर साइड में I did not give any capping at all, there was no sell zone I made on upper side, ना ही nifty ना ही bank nifty में। ओके, तो bank nifty में हमारी एक टारगेट जो होगी वो थर्टी नाइन थाउजेंड, अभी currently thirty nine thousand two hundred के आसपास की एक टारगेट होनी चाहिए कल तक, और maximum target thirty nine thousand five hundred शायद ये वेडनेसडे तक भी आ जाए, कल भी आ जाए, we don't know कि कितना बड़ा मूवमेंट होगा, उसके हिसाब से देखते हैं, timing के हिसाब से मैच करके ट्रेड करेंगे, बाकी देखते हैं। बट व्यू जो हमारा हो रहा है ये ऐसे हो रहा है कि शायद मार्केट हल्का गैप अप ओपन करे और ऐसा करे ऊपर जाए या सीधा ही ऊपर जाए चले जाए, ये almost three hours market upper side रहने की पॉसिबिलिटीज है। तो thirty nine thousand two hundred, ये टू हंड्रेड थर्टी का लेवल है, thirty nine thousand two hundred thirty और thirty nine thousand five hundred के लेवल से, दोनों में से timing के हिसाब से आफ्टर ट्वेल्व थर्टी हम एक सेल लेने की पॉसिबिलिटीज है। एक वन आवर का सेल होगा, ये कितना बड़ा सेल होगा we don't know, but at least we should target the fifty percent of the movement. Okay, so at least दो सौ पॉइंट का सेल तो आप लेने की कोशिश करना यहाँ पे। उसके बाद हम देखेंगे बाय करना है या नहीं करना है, ठीक है। बाय हमें एक सौ पैंतालीस से पहले नहीं करना है, एक सौ पैंतालीस तक मार्केट को नीचे आने देना है, या तो ये डे हाई पे सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा और बाई चांस इधर आ गया तो this is a very very powerful level. Okay, ये जो येलो लेवल जो आपको दिख रहा है ना, thirty eight thousand three hundred fifty six is a very very powerful level, जहां पे आज भी बहुत सारे डिसीजंस हुए हैं। Tomorrow ninety nine percent chance market अगर ये लेवल टच करता है ऊपर की तरफ से गिरते हुए from twelve thirty to one forty five, one forty पे के आसपास आपको एक बाइंग लेनी है और ये बाइंग आपको तीन सौ पॉइंट्स की मिनिमम लेनी है अगर ये मिल जाता है। I am not guaranteeing कि ये मिलेगा क्योंकि मार्केट यहाँ से भी ऊपर जा सकता है, timing के हिसाब से हम बाइंग करेंगे, बट यहाँ पे अगर मार्केट मिल जाता है ninety nine percent high chances of buying from thirty eight thousand three hundred sixty का लेवल से, we will take almost nine sixty का लेवल। ओके, सॉरी ये कितना है, थ्री सिक्सटी, हाँ, तो we will take at least seven sixty का लेवल, फोर हंड्रेड पॉइंट्स की बाइंग, मतलब प्रीवियस आज की डे का जो आई है वहां तक हम मार्केट को इजीली लेके जा सकते हैं। फोर हंड्रेड पॉइंट्स की आपकी बाइंग होनी चाहिए, बट मेरा व्यू है ये आज के डे के हाई के ऊपर ही क्लोज करना चाहिए, रेस्ट is bonus. पांच सौ पॉइंट भी मिल गया तो बहुत बड़ी बात है। तो या तो ये मूवमेंट और प्रोबेबली ये लेवल कहीं से एक बार मार्केट को गिरना चाहिए, डिपेंडिंग अपन मॉर्निंग में मूवमेंट कितना बड़ा होता है, ठीक है। पैटर्न हमारा यही होना चाहिए कल का, बाकी देखते हैं क्या है। और same pattern for Wednesday also, so market would come like this and buy buy on dips. Okay, ठीक है। bank nifty में कल की कल की जो अपर साइड कैपिंग है इतना होना चाहिए। दो बहुत बड़ा एक्साइटमेंट है, हम लोग हम लोग ये नहीं सोच सकते कि मार्केट अनदर थाउजेंड पॉइंट जाएगा। ओके, सो एट हंड्रेड पॉइंट के आसपास अगर मार्केट जाता है bank nifty में, there would definitely be a profit booking. और ये हमारा वीकली कैपिंग लेवल है, ये हमारा कल का डेली कैपिंग लेवल भी है। तो ये एक दो पावरफुल लेवल है, स्पेशली एक पावरफुल लेवल तो ये है, बट सेल यहाँ से और यहाँ से कहीं से भी आ सकता है। ओके, बट ये पावरफुल लेवल है। डाउन साइड में this is powerful. Okay, I am not about sure, यहाँ से भी मार्केट ऊपर जा सकता है जो आज की डे I है, but this is powerful. ninety nine percent of buying definitely around one forty five, one thirty के बाद स्पेशली वन फोर्टी फाइव के आसपास आप एक बाइंग ले सकते हो। ये रेंज में bank nifty कल खेलना चाहिए। Range is big, thirty nine thousand four hundred to thirty eight thousand four hundred, thousand point का रेंज है, तो थाउजेंड पॉइंट के रेंज में bank nifty खेलना चाहिए। मैंने आपको दोनों साइड की कैपिंग लेवल दिए हैं कल के। ओके, देखते हैं मार्केट ओपन कहाँ करता है, that is very very important. Okay.
मार्केट ओपन कहाँ करता है, that is very very important. अगर मार्केट बहुत बड़ा हैवी गैप अप हो गया तो बाय मत करना, मतलब इस लेवल के आसपास गैप अप हो गया या इस लेवल के आसपास गैप अप हो गया, let's say for example five hundred six hundred point gap up हो गया, तो शायद आपको बाइंग साइड में, ये बाइंग साइड तीन घंटे का है बट ये ऊपर साइड थोड़ा ऐसा स्लो स्लो जाएगा, मुझे वैसा लग रहा है, ठीक है। तो उस केस में बाइंग नहीं करेंगे। बाइंग हम तभी करेंगे, एक बढ़िया बाइंग तभी आएगी या तो मार्केट फ्लैट ओपन हो, पांच मिनट का ग्रीन कैंडल बनाए, ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट करे, बाय कर लो धड़ धड़ धड़, या और मार्केट माइल्ड पॉजिटिव और माइल्ड गैप डाउन ओपन करे और डे हाई को कट करे, तब भी आप बाय कर सकते हो। चार सौ पॉइंट के आसपास आपकी बाइंग आएगी। हैवी गैप अप में बाइंग में मैं थोड़ा रिफ्रेन रहूंगा, ओके। मैं रादर वन फोर्टी फाइव का वेट करूंगा for a buying and I will wait for a twelve thirty का timing around sell. Okay, clear everybody? Now Nifty का करते हैं। मैंने आपको क्या बोला था कल, अगर वीकली वीडियो आप देखे होगे, मैंने बोला था bank Nifty and Nifty would run in sync. Okay, that is what you have seen here, almost sync except these levels. यहाँ पे थोड़ा और ज्यादा कंसोलिडेशन होना चाहिए था, but doesn't matter, it's still in sync. Okay, Nifty में देखो, nifty में कल की जो हमारी डाउन साइड की कैपिंग लेवल है वो seventeen thousand nine hundred eighty है। ओके, लोअर जोन थोड़ा नीचे है, बट I think कि seventeen thousand nine hundred eighty save हो जाना चाहिए कल। तो सिनेरियो सेम है, मार्केट अगर ऊपर जाके ऐसे नीचे आता है, या तो ये लेवल पे एटीन थाउजेंड फिफ्टी का लेवल पे और सेवनटीन थाउजेंड नाइन नाइंटी के लेवल से कहीं से भी ये जोन में से कहीं से भी मार्केट ऊपर जाएगा, खाली timing को ध्यान देना। और मेरा व्यू है कि टुडेज डे हाई के ऊपर मार्केट क्लोज करना चाहिए। That means आपकी बाइंग एटलीस्ट यहां तक होनी चाहिए वन सिक्सटी वन तक, यहां से या यहां से कहीं पे भी बाय करो आप। निन्यानवे परसेंट चांसेस जो मैंने bank nifty में आपको दिया है, क्योंकि ये हमारी पिवट है, मार्केट अगर ऊपर से नीचे आ रहा है तो पिवट टच करके एक बाइंग करेगा। स्टॉप लॉस आपका सेवनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी का होना चाहिए। थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस है, थर्टी फोर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस है, बट रिवार्ड आपका ऑलमोस्ट हंड्रेड सिक्सटी पॉइंट के आसपास है ये लेवल से। ओके, सो ये one is to four risk reward का ट्रेड है, वो ट्रेड करना। मेरे लिए nifty की रेंज कल मोस्ट प्रोबेबली यहां तक होना चाहिए। कंडीशन में बताता हूँ, nifty थोड़ा कंफ्यूजिंग है, कंडीशन में बताता हूँ। सेवनटीन या अठारह हजार ले लो, एटीन थाउजेंड से eighteen thousand two hundred sixty four. देखो eighteen thousand two hundred sixty four का मैंने एक लेवल दिया था आपको अनटच्ड nifty में, राइट। तो seventeen thousand two hundred sixty four अगर मार्केट आता है तो मार्केट एक बार कमजोर पड़ेगा। ये फॉल कितना बड़ा होगा we don't know in an in an hour और डेढ़ घंटे में, बट एक मार्केट एक बार कमजोर पड़ेगा, एक डिप देगा, हाँ उसके बाद बाय हो जाए वो अलग बात है, बट एक बार डिप देगा। That means जो जो लोगों ने फ्राइडे से अपनी सी पोजीशंस होल्ड करके रखे हुए हैं, there are some people who have hold it right in the group, और कुछ लोगों ने मेरे मुझे nifty में भी पूछा पर्सनली, एक दो लोगों ने, तो मैंने उनको बोला था कि आप होल्ड करो nifty में भी, ठीक है।
और टू सिक्सटी के आसपास एक बार बुक करने की कोशिश करना, जबकि हमारी वीकली कैपिंग लेवल तो अठारह हज़ार चार सौ के आसपास है, बट सेवन अठारह हज़ार दो सौ चौंसठ के आसपास एक बार आप प्रॉफिट बुक करना। ऑप्शन बायर्स की बात कर रहा हूँ, सेलर की पोजीशन तो अलग है, हमारा कोई सेल पोजीशन है ही नहीं, बायर्स की बात कर रहा हूँ। फिर ये जब डीप आएगा फिर डीप में दोबारा बाय करना, तो you can make a little bit of more money rather than waiting, because ये डीप ना आप झेल नहीं पाओगे। You don't know कितना बड़ा डीप आएगा, कितनी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, you don't know, but that profit booking will be bought hundred percent sure, hundred percent तो नहीं, ninety nine percent sure that profit booking will be bought. तो पैटर्न हमारा ऐसा होना चाहिए, रेंज मेरा ये होना चाहिए eighteen thousand two sixty to eighteen thousand two hundred fifty points का रेंज मेरा होना चाहिए निफ्टी में कल, प्रोवाइडेड ये सेल जोन के ऊपर गैप अप ना करे। सेल जोन के ऊपर अगर गैप अप किया तो सबको पता है ट्रेड कैसे करना है। फिर उस केस में हम चार सौ का देखेंगे, फिर चार सौ के बाद हम सेल का देखेंगे। उस केस में उस केस में हम एक सौ पैंतालीस का जो timing है बाय का, उसका गारंटी मैं नहीं दे सकता, बट ये बाय और ये सेल होगी, इतना गारंटी है, प्रोवाइडेड that ये उसके ऊपर ओपन करे। I really doubt के निफ्टी अठारह हज़ार दो सौ चौंसठ के ऊपर स्ट्रेट ओपन करेगा, I don't think so. Nifty की ओपनिंग जो होनी चाहिए ये एक सौ पचास, एक सौ साठ या इसके नीचे भी चलेगा। ओके, तो ये जो है अठारह हज़ार एक सौ टू एक सौ साठ इसके बीच में ओपन होना चाहिए। यहां से मार्केट ऊपर जाना चाहिए। ये सेल जोन में से इधर this to forty और टू सिक्सटी, ये जोन में से कहीं पे धक्का खा के नीचे आना चाहिए या आई आएगा एटलीस्ट यहां तक आना चाहिए अठारह हज़ार इकहत्तर तक, नहीं तो यहां तक भी आना चाहिए। तो ये जोन पे हम बाइंग करेंगे, जबकि हमारी निन्यानवे परसेंट कॉन्फिडेंट बाइंग यहाँ पे बनती है। ठीक है, I hope everybody is clear और इसको ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं। लाइव में मैं रहूंगा। uh, देखो मैं लाइव में ट्रेड नहीं देता कि ये स्ट्राइक प्राइस बाय कर लो, इतने प्राइस में बाय कर लो, इतने पे एग्जिट कर लो, वो मैं नहीं देता। I generally give direction जो मैं डेली वीडियो में बता ही देता हूँ। Most of the time it goes correct, sometimes of course it goes wrong, but most of the time it goes correct. Timing भी देता हूँ। इतना करने के बाद अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं आता है then you can ask. If you ask me in the group then I will say. जैसे for example people ask me in bank Nifty, ये देखो एम पैटर्न भी बना लिया था bank nifty ने ऑलरेडी यहाँ पे, ठीक है। तब भी मैंने बोला था कि आपको डाउन साइड में घबराने की जरूरत नहीं है, मार्केट ऊपर ही जाएगा। ओके, और मैंने बोला था जिसको हेज वगैरह करना है वो ट्यूसडे करना, क्योंकि ट्यूसडे में हमारी वीकली लेवल तक ये आ जाएगा, कैपिंग लेवल तक आ जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि हम वेडनेसडे को स्ट्रैडल ओपन करेंगे या स्ट्रैंगल ओपन करेंगे या कॉल सेल करेंगे, देखते हैं। Call sell might still might be risky, strangle still might work, straddle will give you loss, okay for sure. तो हम देखेंगे कल की क्लोजिंग के बाद मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको ये वीक के लिए कोई सेलिंग पोजीशंस आपको बनानी है, अगर आपने मेरे साथ thirty nine thousand P sell किया है और thirty eight thirty seven thousand eight hundred का पी बाय किया है, तो वो पोजीशंस को आप कंटिन्यू करोगे कल तक, ओके, इवन वेडनेसडे तक भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं अगर किसी ने किया है, ठीक है। Thank you very much, good night, जय माता।